नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए दो sandesh lekhan लेकर आया हूँ। पहला है औपचारिक, दूसरा है अनौपचारिक। तो आप पाँच मिनट में बहुत आसानी से बना सकते हैं और बोर्ड परीक्षा में पाँच अंक प्राप्त कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं। औपचारिक संदेश लेखन। प्रश्न, मान लीजिए आप किसी प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। आप अपने प्रदेशवासियों को गणतंत्र दिवस पर तीस से चालीस शब्दों में संदेश लिखिए या संदेश दीजिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, नीले पेन से लिख लेंगे उत्तर और उसमें क्या लिख देंगे, मुख्यमंत्री को प्रदेशवासियों के नाम गणतंत्र दिवस पर संदेश। अगर ये ना लिखना है तो सिर्फ इतना लिख दो, sandesh lekhan. फिर उसके बाद हम नीले पेन और स्केल की सहायता से एक बॉक्स बना लेंगे, जैसा ये व्हाइट कलर का बना आप उसी कॉपी में बना लेंगे अपने संदेश के अनुसार। ठीक, फिर क्या करना है, फिर उसके बाद हम लिखेंगे बॉक्स में नीले पेन से पहले सर्वप्रथम संदेश, फिर फिर उसके बाद हम दिनांक और समय लिख देंगे। तो इस तरह से मैंने छब्बीस जनवरी और इधर लिख दिया आठ बजे, तो आप भी लिख दीजिए। फिर उसके बाद हम संबोधन लिख देंगे प्यारे प्रदेशवासियों। फिर उसके बाद हम विषय वस्तु यानी जो संदेश है वो लिख देंगे। इस सशस्त्रवें गणतंत्र दिवस के पावन अवसर पर मैं सभी प्रदेशवासियों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। इस अवसर पर सभी शहीदों को नमन करते हैं और यह संकल्प लेते हैं कि अपने प्रदेश के विकास के लिए मिलकर काम करेंगे। जय हिंद। फिर हम अंत में जो भवदी होता है उसके स्थान पर हम लिख देंगे का खागा। तो इस तरह से बहुत आसानी से पाँच मिनट में हम sandesh lekhan लिख सकते हैं। अब दूसरा दूसरा है अनौपचारिक संदेश लेखन। तो प्रश्न इस प्रकार पूछे जाते हैं, आपके परिचित की दादी का एक सौ पाँच वर्ष की आयु में स्वर्गवास हो गया, संबंधियों को तीस से चालीस शब्दों में शोक संदेश लिखिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम उत्तर नीले पेन से लिख देंगे और लिख देंगे शोक संदेश। फिर उसके बाद नीले पेन और स्केल की सहायता से एक हम बॉक्स बना लेंगे। फिर बॉक्स में हम सबसे ऊपर नीले पेन से लिख देंगे शोक संदेश। उसके पश्चात हम लिख देंगे दिनांक और दिनांक के ठीक सामने हम लिखेंगे समय। फिर उसके बाद हम लिख देंगे क्या, संदेश। तो शोक संदेश इस प्रकार, अत्यंत दुख के साथ सूचित किया जाता है कि मेरी पूज्य दादी श्रीमती सावित्री देवी पत्नी स्वर्गीय श्री आत्माराम का दिनांक दो मई को सुबह स्वर्गवास हो गया। उनकी आत्मा को शांति हेतु दिनांक दस मई को हमारे आवास पर एक शोक सभा रखी गई है। कृपया इसी सूचना को व्यक्तिगत बुलावे की मान्यता प्रदान करें। ये हो गया शोक संदेश। और फिर अंत में हम लिख देंगे शोकाकुल परिवार। ठीक, तो इस तरह से बहुत आसान है पाँच मिनट में sandesh lekhan बनाना और पाँच अंक प्राप्त करना। तो आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो कमेंट में हमें अवश्य बताएं। अगर संदेश से कोई समस्या तो ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।